इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल YouTube channel को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।
रिश्ता ढूंढते समय, तलाशते समय यही ढूंढना है हमारा सामर्थ्य कैसा है, परिवार का विवेक व्यवहार कैसा है। क्योंकि इस बात को समझना होगा, इस बात को समझना होगा कि हमको और आपको किसी को भी रुपए का खजाना सुखी नहीं कर सकता। रुपए का खजाना किसी को सुखी नहीं कर सकता। यदि रुपए का खजाना सुखी कर सकता होता तो भारत में एक माया नगरी है, आर्थिक राजधानी मानता है देश उसको, नाम है मुंबई। अरबपति पिता को उसके ही पुत्र ने सारी संपदा प्राप्त करने के बाद घर से निकाल दिया। वो वृद्धाश्रम में रह रहा था। अरब रुपया बहुत होता है, वो 100 गुणे कितना करो तो अरब होता है। इतने बड़े संपदा का उत्तराधिकारी पुत्र, उसने अपने पिताजी को घर से बाहर कर दिया, संपत्ति अपने ले लिया। ये बात अलग है कि प्रकृति उसको सुखी नहीं रखेगी, परंतु आप देखिए अर्थ ने सुख नहीं दिया। अर्थ जहां अधिक होता है वहां केवल अनर्थ प्रारंभ होता है। जिसके पास नहीं है वो उसी लिए दौड़ रहा है कि हमरो पास हो जाए। वस्तुतः न होना ये बहुत अच्छा है। संघर्ष में बने रहने से सुख बना रहता है। भगवान की प्राप्ति के लिए हमारी यात्रा होगी तो हम यात्री होंगे, साधक होंगे, साधन करेंगे। भगवत प्राप्ति साधन शून्यता में डाल देती है। यात्रा चलती रहे। जीने के लिए समधि चाहिए, सम बुद्धि चाहिए, सम व्यवहार चाहिए, सम सोच चाहिए। सोच सम है, विचार अलग अलग है, तब भी चला जा सकता है। सोच एक होनी चाहिए।
विचारों में ऐक्यता है, सोच अलग अलग है तब भी चला जा सकता है, और दोनों में एक भी साथ नहीं है तो साथ चलना कठिन है, बहुत कठिन है। हम यत्न करें परिवार में मानस के संस्कार उतरे। महाराज विदा चाहते हैं, महाराज विदा नहीं कर रहे। क्यों? भक्ति को कौन विदा करेगा हो? भक्ति को तो यहां रखिए, साक्षात भगवान आ गए तो अपने घर से विदाई कौन करेगा? भक्ति और भगवान की कोई विदाई करेगा नहीं ना। तो मिथिलेश भी नहीं कर रहे, विदाई नहीं कर रहे। विश्वामित्र जी महाराज और शतानंद जी ने मिलकर समझाया, राजन विदा करिए। मिथिलेश तैयार हो गए, व्यवस्था की आज्ञा दे दी और बेटियों की विदा हुई। बारात गणपति स्मरण करते हुए विदा लेकर श्री अवध पधारी। पलक पावड़े डालकर आरती वंदन पूर्वक माताओं ने बहुरानियों को अंदर लिया। छोटी छोटी संध्या वेला में महाराज ने समझाया, बहुएं लरिका हैं, आंख की पलके जैसे उनका संहार करती है, संहार करिएगा। बधू लरिकनी पर घर आई, पर घर से आई, ये इनका अपना घर है।
पर घर आई।
विवाह के बाद जब बहू रानी आती है ससुराल में तो उसका घर उसका अपना घर है। पिता का घर वो तो अपना आई है, ससुराल अपना घर है। उसको अपने घर जैसा संभालने दो, आतंक न फैलाओ भाई। पूर्वांचल में बहुओं के प्रति आतंक और त्रास दोनों की प्रचुरता है। ऐसा लगता है मानो रिफ्यूजी आ गया हो, है? बहू जैसे रिफ्यूजी आ गया हो, कहाँ बैठोगे, क्या पहनोगे, क्या खाओगे। है? बहुओं में लाड़ रखने का अभ्यास करो, सौंपो सौंपो, व्यवस्था सौंपने का अभ्यास करिए, सुख बढ़ेगा, लादने का नहीं।
महाराज ने सिखाया, समझाया, बताया, बारातियों को विदा किया गया। भाई लोग प्रभु के साथ विश्राम करते हैं, बहुएं माताओं के साथ विश्राम करती हैं। शुभ मुहूर्त देखकर कल कंगन छोड़ा गया। गुरु विश्वामित्र जी को चक्रवर्ती जी महाराज 7 दिन रोक लिए। क्यों? प्रेम विदा नहीं करता, प्रेम विदा नहीं होता। अब विश्वामित्र जी महाराज ने कहा, राजन बहुत दिन हो गए आश्रम गए, आप आज्ञा करते तो मैं, अरे सरकार मैं आज्ञा, मैं तो निहोर करूंगा। विदा का साज सजाया गया हो। और तब चक्रवर्ती जी महाराज हाथ जोड़ के कहते हैं, नाथ सकल संपदा तुम्हारी,
नाथ सकल संपदा तुम्हारी,
सकल मैं सेवक समित सुत नारी, मैं
मैं सेवक समित सुत नारी,
करब सदा लरिकन पर छो, करब
करब सदा लरिकन पर छो,
लरिकन दर्शन देत रहब मुनि मोह,
दर्शन देत अब मुनि मो,
अस कही राम सहित सुतरानी,
अस कहि राम सहित सुत रानी,
पर वो चरण मुख आवन बानी,
पर चरण मुख आवन बानी,
पर वो चरण मुख आवन बानी।
पर चरण मुख आवन बानी।
श्री चक्रवर्ती जी महाराज कहते हैं, गुरुदेव ये सारी संपदा आपकी है, नाथ सकल संपदा तुम्हारी।
तुम्हारी।
देखिए, धर्म धुरंधर गुणनिधि ज्ञानी महाराज चक्रवर्ती जी की जरा भाषा का दर्शन करिए। इसकी आदत डालनी पड़ती है हो, काहे की, कहने की, सब आप ही का है। सरल नहीं है, बहुत कठिन है। सब आपका है महाराज। कठिन क्यों है? कठिन है ना। आप बोल के देखिएगा कि अपने मुंह से निकलता है क्या कि सब आप का है महाराज। क्या उमेश जी, सब आप का है। अब इतना पर भी कह रहे हैं कि अभी कम है, सब आप का है। जो पहले दिया वही कुछ कम नहीं है, उसी को निभाने के काबिल नहीं है। प्रभु सब आपका है, ये कहना सरल नहीं है, बड़ा कठिन है। पहले के समय में, अब नहीं, पहले के समय में आदमी ऋषियों के आने पर सुखाए जाता था, झुराए जाता था। दो पुत्र मांगने आए थे चक्रवर्ती जी महाराज से, गुरुदेव क्या कहे, चौथे पन पायउ सुतचारी, विप्र बचन नहीं कहे वो।
विचारे।
देखिए भाषा कितनी जोर बदलती है। नाथ सकल संपदा
तुम्हारे,
विप्र बचन नहीं कहे वो बिचारी, और अब कह रहे हैं नाथ सकल संपदा तुम्हारी।
विचारे।
दोनों में कितना अंतर है।
तुम्हारे।
टेढ़ा है ना, बहुत टेढ़ा है। इसलिए कहा करिए कि न कहेंगे तब क्या कहेंगे। पिता की ही कमाई की उपयोगिता बच्चे इस कलिकाल के अपने पिता की दवाई में नहीं कर पा रहे हैं। अपनी कमाई में तो भगवान ने मालिक है, कुछ कहना ठीक नहीं, व्यासपीठ पर बैठे हैं। पिता और माता के ऊपर, नाना नानी दादा दादी के भाई के ऊपर अपने ही बच्चे आपकी कमाई को व्यय नहीं कर पा रहे हैं। इसका अर्थ क्या हुआ? आपके द्वारा अर्जित संपत्ति को भी बच्चे आपकी नहीं अपना मान के चल रहे हैं। अपनी प्रतीक्षा करते हैं, पता नहीं क्या अब तो सब हो गया, ये जा क्यों नहीं रहे।
जाएं तो हस्ताक्षर बदले, हम जब चाहे निकालें रखें, निकालें रखें, फूके तापे बराबर करें। पुराणों का उद्घोष है, स्मरण रखिएगा कथा में। मेरे द्वारा अर्जित संपत्ति का सुखोपभोग और परमार्थ भोग केवल मैं कर सकता हूं, मेरी संतान कदापि नहीं कर सकती। जो तपेगा पाएगा उसका भोग वही कर सकता है। इसलिए संतान के लिए एकत्र करना ये अज्ञानता भी है और मूर्खता भी है। जिसके प्रारब्ध में जो होगा वो करेगा, हम क्यों करे भरे।
इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल YouTube channel को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।